Good evening friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों ये आप देख रहे हैं ये वेतन निर्धारण प्रपत्र है। सिक्स फ़ेज़ में जिनका भी चयन हुआ था दोस्तों, और अभी तक उन्हें ग्रेड पे नहीं दिया जा रहा था, लेकिन अब मार्च महीने का जो पेमेंट होगा दोस्तों वो उनका ग्रेड पे के साथ होगा। दो साल का जो प्रोबेशन पीरियड था वो दो साल का प्रोबेशन पीरियड दोस्तों फरवरी में समाप्त हो चुका है। तो अब मार्च 2024 का जो पेमेंट आएगा वो विथ ग्रेड पे आएगा, ग्रेड पे के साथ आएगा दोस्तों। तो ग्रेड पे के साथ आएगा, उसके लिए आपको एक वेतन निर्धारण प्रपत्र है दोस्तों, ये आपको फिल करना है। और आपको कितना पेमेंट आएगा, कितना वेतन बनेगा वन टू फाइव में और सिक्स टू एट में दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो जो भी CTET की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये बुक आप देख रहे हैं, CTET है आपका किरण पब्लिकेशंस के तरफ से दोस्तों, जिसमें पेपर टू जो है वो आपका सिक्स टू एट के लिए है, गणित एवं विज्ञान के लिए दोस्तों। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसमें ये सॉल्व पेपर 2011 से लेकर के 2024 तक का है दोस्तों, और विस्तृत व्याख्या के साथ है। टोटल आपके इसमें थर्टी वन सेट्स हैं दोस्तों, जो काफ़ी उपयोगी है। जो भी CTET की तैयारी कर रहे हैं इस बुक को ज़रूर लें। जो वन टू फाइव के लिए हैं दोस्तों वो भी ये बुक देख लीजिए आप, Kiran institute institute of career excellence 2011 से 2024 तक सॉल्व्ड पेपर है दोस्तों। इकतीस सेट्स इसमें दिए गए हैं और विस्तृत व्याख्या के साथ दिए गए हैं दोस्तों। इससे बाहर आपका पेपर नहीं बनेगा। और ये जो बुक है दोस्तों, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सामाजिक विज्ञान को लेकर के है, पेपर टू के लिए, सिक्स टू एट के लिए दोस्तों, इसमें भी विस्तृत व्याख्या सहित सॉल्व पेपर इकतीस सेट से है। और ये बुक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा, वहाँ से आप इसे परचेज कर सकते हैं। देखिए ये वेतन निर्धारण प्रपत्र है, जिसमें शिक्षक शिक्षिका का नाम होगा, पति का नाम या पिता का नाम होगा, विद्यालय का नाम, पद नाम, नियोजन इकाई, जन्म तिथि, योगदान तिथि, प्रशिक्षण तिथि, सेवा अवधि दो वर्ष पूर्ण होने की तिथि यहाँ पे रहेगा दोस्तों। और अब जो प्राप्त मूल वेतन सोलह हज़ार तीन सौ तीस होगा लेवल वन और इंडेक्स थ्री में। सेवा अवधि दो वर्ष पूर्ण होने की तिथि यहाँ पे रहेगा और लेवल टू आपका इंडेक्स थ्री हो जाएगा। और इस तरह से इंडेक्स में आप जाइएगा तो आपको मूल वेतन जो है वो बाईस हज़ार छः सौ रुपया अब मिलेगा दोस्तों। तो मूल वेतन बाईस हज़ार छः सौ रुपया, यहाँ पे महंगाई भत्ता आपका फोर्टी सिक्स परसेंट है, जो कि अब बढ़ करके आपका फिफ्टी परसेंट हो गया है दोस्तों। तो यहाँ पर भी आपका पैसा इंक्रीज हो जाएगा। चिकित्सा भत्ता आपका एक हज़ार, आवास किराया भत्ता जो है वो आपका नौ सौ चार रुपया है। तो कुल योग जो है चौंतीस हज़ार नौ सौ रुपया है। इसमें भी लगभग नौ सौ रुपये की और वृद्धि होने वाला है दोस्तों। यहाँ पे चार प्रतिशत जो इंक्रीमेंट हुआ है उस वजह से ये दस हज़ार से ग्यारह हज़ार हो जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। तो ये आपको मूल वेतन जो आपको मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद जो इंक्रीमेंट होगा, अगली वार्षिक वेतन वृद्धि की जो तिथि होगी दोस्तों वो एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस की होगी। यहाँ पे सिग्नेचर होगा टीचर का, सिग्नेचर आपके हेडमास्टर का होगा।
सिग्नेचर आपके बीईओ का होगा दोस्तों, और यहाँ पे आपके डीपीओ सर का सिग्नेचर होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए, ये आपका सिक्स टू एट के लिए है, वो वन टू फाइव के लिए था, तो वहाँ पे ये भी वेतन निर्धारण प्रपत्र है, वही सारी चीज़ें यहाँ पर फिल करना है। मूल वेतन सोलह हज़ार तीन सौ तीस हो जाएगा यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है ना। ये आपका मूल वेतन, और इस हिसाब से यहाँ पे देख लीजिए आपका मूल वेतन तेईस हज़ार आठ सौ साठ, ठीक है ना। जब आपका यहाँ पे सेवा अवधि दो वर्ष पूर्ण होने की तिथि के बाद ये मूल वेतन हो जाएगा आपका तेईस हज़ार आठ सौ साठ। और फिर यहाँ पे देख लीजिए आपका मूल वेतन ये हो गया, और ये जो आपका फोर्टी सिक्स परसेंट है ये फिर से इंक्रीमेंट हो जाएगा, क्योंकि इस इस बार करके अब आपका पचास प्रतिशत हो गया है। हालांकि बिहार सरकार के तरफ से अभी तक पचास प्रतिशत की घोषणा नहीं की गई है, लेकिन जैसे ही माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इंग्लैंड दौरे से वापस आएंगे, कैबिनेट की बैठक होगी और उसमें ये पचास प्रतिशत आपको दिया जाएगा, ठीक है ना। चिकित्सा भत्ता आपका एक हज़ार रुपया होगा, आवास किराया भत्ता होगा, और कुल योग जो है वो छत्तीस हज़ार सात सौ नब्बे है, जो कि डीए आपका महंगाई भत्ता जो है वो चार प्रतिशत वृद्धि करने से ये भी आपका बढ़ जाएगा दोस्तों। और अगली जो वेतन वृद्धि होगी वो एक एक दो हज़ार पच्चीस को यहाँ पे आपको टीचर का सिग्नेचर हो जाएगा, यहाँ पे प्रिंसिपल का सिग्नेचर होगा, यहाँ पे बीईओ ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर का, और यहाँ पे सिग्नेचर होगा दोस्तों डीपीओ का, ठीक है ना। तो इस तरह से ये जो वेतन वेतन विपत्र है, वेतन निर्धारण प्रपत्र है दोस्तों।